दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि अगर आप अपने गाड़ी से चलते हैं और यहाँ पर ट्रैफिक पुलिस जब आपको रोकती है, यहाँ पर आपकी गाड़ी का पेपर देखना चाहती है, लेकिन यहाँ पर पेपर तो बाद में देखती है, लेकिन यहाँ पर भी आपके साथ मिसबिहेव करती है, यहाँ पर आपको टॉर्चर करती है, आपको थप्पड़ जड़ देती है, तो फिर सवाल उठता है कि यहाँ पर आपको क्या करना चाहिए। दोस्तों, ट्रैफिक पुलिस का काम केवल यही है कि अगर आप ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं करें तो फिर वे आपके ऊपर फाइन लगा सकते हैं। यहाँ पर उन्हें यह अधिकार नहीं मिला हुआ है। ट्रैफिक लॉ यह नहीं कहता है कि वे आपके साथ मिसबिहेव करेंगे, आपको गाली देंगे, आपको थप्पड़ जड़ेंगे। अगर वे ऐसा करते हैं तो फिर यहाँ पर यह अपराध है। अगर आप उनके खिलाफ केस दर्ज कराएंगे तो फिर निश्चित ही उनके ऊपर कार्रवाई होगी। लेकिन अक्सर जो आम पब्लिक है वह यही सोचता है कि क्यों यहाँ पर उलझा जाए, यहाँ तो खुद पुलिस है। तो यहीं पर आप गलती करते हैं। तो यहाँ पर आपको उनकी कंप्लेन उनके वरीय अधिकारियों से ज़रूर करना चाहिए। आप यहाँ पर पहले कोशिश करें कि आप उनके खिलाफ केस दर्ज करवा दें। निश्चित सी बात है, अगर आप थाने में जाएंगे कि फलाने ट्रैफिक पुलिस ने मुझे पीटा, आप मारपीट का केस दर्ज कीजिए, तो फिर यहाँ पर एक पुलिस वाला दूसरे पुलिस वाले को बचाने की कोशिश ज़रूर करेगा। वह यहाँ पर एफआईआर दर्ज नहीं करेगा। तो फिर आपको चाहिए कि आप उसी थाने में रिटर्न में लिख कर अपनी शिकायत को उस थाने में स्पीड पोस्ट कर दें, ताकि यहाँ पर प्रूफ रहे कि आपने कंप्लेन किया। फिर निश्चित ही जो भी थाने का थानेदार है या फिर जो भी अधिकारी वहाँ पर है, उन्हें एफआईआर दर्ज करना होगा। और अगर वे एफआईआर दर्ज तब भी नहीं करते हैं तो फिर आप ज़िले के एसपी से कंप्लेन कर सकते हैं। तो आप कोशिश करें, मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप कोशिश करें कि जो भी ट्रैफिक पुलिस आपके साथ मारपीट किया, यहाँ पर आपके साथ गलत व्यवहार किया, आप उसके ऊपर केस दर्ज करवा दें। और अगर थाने से, एसपी ऑफिस से भी एफआईआर दर्ज नहीं होता है तो फिर आप यहाँ पर किसी वकील से मिले और आप सीधे वकील के माध्यम से सीआरपीसी के सेक्शन एक सौ छप्पन सब सेक्शन तीन में यहाँ पर कोर्ट के माध्यम से केस दर्ज करवा सकते हैं। कई राज्यों में पुलिस कंप्लेन अथॉरिटी होता है। पुलिस कंप्लेन अथॉरिटी में रिटायर्ड जजों का पैनल होता है जो कि केवल पुलिस से संबंधित शिकायतों को सुनते हैं। तो फिर आप पुलिस कंप्लेन अथॉरिटी में भी कंप्लेन कर सकते हैं। आपके राज्य में पुलिस कंप्लेन अथॉरिटी है या नहीं, आप गूगल करके निकाल लें। और यहाँ पर अगर ट्रैफिक पुलिस आपसे रिश्वत मांग रहे थे, आपने उनकी बात नहीं मानी, आपने उन्हें खुश नहीं किया, इस वजह से अगर उनका पारा चढ़ जाता है, इसलिए आपकी पिटाई कर देते हैं, तो फिर आप यहाँ पर पुलिस कंप्लेन तो करेंगे ही।
आप यहाँ पर स्टेट के विजिलेंस डिपार्टमेंट से भी रिटर्न में कंप्लेन करें। आप स्टेट के विजिलेंस डिपार्टमेंट का कॉन्टैक्ट नंबर, एड्रेस सारा चीज़ गूगल करके निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप बेहिचक नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर यूजर नेम है Pritesh one five eight four. आप हमें फॉलो करें, मैसेज करें। और अगर फ़ोन से बात करना है तो इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट ले लें। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।